नमस्कार, मैं स्वीटी और आप देख रहे हैं the HD news. कल जिस तरीके से Nilesh Mukhiya यानी कि नीलेश यादव पर अपराधियों के द्वारा सात गोलियां दागी गई, इसके बाद उन्हें अफरा तफरी के माहौल में रूबन हॉस्पिटल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया, जिसके बाद हम अपने हमारे सहयोगी संजय हैं, उनसे बात करेंगे कि क्या कुछ अपडेट्स निकल कर आ रहा है उनके स्वास्थ्य को लेकर। सर, आप बताइए कि क्या कुछ निकल कर आ रहा है स्वास्थ्य को लेकर।
देखिए स्वीटी, जिस तरीके से कल साढ़े दस बजे घटना घटी और पटना के कोरजी के पास जो है वो जब कार्यालय के लिए घूम रहे थे, गाड़ी उनकी यू टर्न ले रही थी, उस वक्त जो है अपराधियों ने उन पर जो है गोली मारी। बताया जाता है कि जब वो आवाज़ से अपने घर से आ, आ, कह सकते हैं कि दीघा के पास जो पाया नंबर है छियासठ से वो निकलकर अपने कार्यालय के लिए जा रहे थे, तभी जब यू टर्न ले रहे थे तो उस वक्त जो है साढ़े दस बजे अपराधी जो है उनको घर से ही टेक ओवर कर रहा था और अपराधी उनको ऑफिस पहुंचते पहुंचते तक जो है किस तरीके से उन्हें प्रणाम करता है, गाड़ी रुकवाता है, जो तस्वीर सीसीटीवी कैमरे में दिख रहा है और पुलिस के तरफ से भी जो अपडेट आ रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं ये बताया जा रहा है कि जिस तरीके से उनके परिवार के लोगों से हमारी बातचीत हुई कल और कई नेता उनसे मिलने भी पहुंचे, उनके सेहत के बारे में जानने के लिए पहुंचे, तो ऐसे में आपको बता दें कि उस वक्त अब जब गाड़ी यू टर्न ले रहा था तभी अपराधी जो है उन्हें गाड़ी को रुकवाता है, प्रणाम करता है और बोलता है। उस प्रणाम के दौरान जब Nilesh Mukhiya जब शीशे को नीचे की ओर गिराते हैं, मतलब नीचे की ओर गिराते हैं शीशे, और अचानक उन पर जो है तबातोड़ सात गोलियां दागी जाती है, जिसके बाद इलाके में दहशत का माहौल हो जाता है, भगदड़ मच जाती है। कई लोग तो सड़क पर ही गाड़ी छोड़कर भाग जाते हैं। जो लोग या वहाँ से जो जो लोग जो लोग जाने वाले राहगीर हैं, गुजरने वाले, वो कहीं ना कहीं वहाँ पर जो है गाड़ी छोड़कर भाग जाते हैं। ऐसा लगता है कि वो अपना भी जान बचाते हैं, लेकिन किसी तरीके से बड़ा सूझबूझ और समझदारी से काम किया उनके जो चालक, जो ड्राइवर थे, वो सीधा पटना के कोरजी हॉस्पिटल में ले गए और वहाँ पर उनकी थोड़ी बहुत सेहत को जो है कहीं ना कहीं ठीक किया गया और उसके बाद तुरंत जब सीरियस Condition देखा गया तो उन्हें रूबन हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया, जिसको लेकर अभी हमने बात की है Doctor की टीम से। वहाँ पे रूबन हॉस्पिटल के जो Doctor की टीम है उनसे हमारी बात हुई और कई डॉक्टरों से हमने बातचीत की, उनकी सेहत के बारे में जानने की कोशिश की, तो उन्होंने कहा कि अभी वेंटिलेटर पर हैं, सात गोलियां लगी थी और एक गोली जो है उनके दो तीन गोलियां जो है वो गाल के जबड़े में लगा था और दो तीन गोलियां जो है वो कंधे में लगी थी और एक गोली जो है उनके पीछे वाले पोर्शन में, यानी जो स्पाइनल पोर्शन है वहां पर, लेकिन सातों गोलियां सुरक्षित निकाल ली गई है उनके पूरे बॉडी से। कहीं ना कहीं सातों गोलियां निकाल तो ली गई है, लेकिन अभी जो है क्रिटिकली Condition है। Doctor ने ये कहा है पूरी तरीके से अभी वो वेंटिलेटर पर हैं और उनकी सेहत में अभी सुधार कुछ भी नहीं है, यानी फिफ्टी फिफ्टी कह सकते हैं कि चांस है।
और Doctor पूरी तरीके से अपनी कोशिश में लगे हुए हैं और लगातार Doctor की जो टीम है, रोहित जिन Doctor का नाम बताया और दो तीन Doctor और हैं, जो पूरे पांच Doctor की टीम जो है उनके लिए सेहत को सुधार करने के लिए लगे हुए हैं। हमने Doctor से खास बातचीत की है और उनसे फ़ोन पे हमारी बातचीत हुई है। उनके सेहत के बारे में जानकारियाँ जब हमने जुटाने की कोशिश की तो उन्होंने पूरा स्पष्ट तौर पर कहा कि अभी कुछ भी कहा नहीं जा सकता, लेकिन हम लोग पूरी प्रयास कर रहे हैं और वो वेंटिलेटर पर है। गोली जो है सुरक्षित सातों गोलियाँ निकाल ली गई है। ईश्वर से कामना करते हैं कि वो जल्द से जल्द ठीक हो जाए Nilesh Mukhiya. लेकिन जिस तरह की उनकी भी छवि है कुछ खास नहीं है, वो दबंग टाइप के वहाँ पर उनके इलाके में उनका एक वर्चस्व है। जैसे कि दो एक तरह से कह सकते हैं बालू माफियाओं से साठगांठ भी है उनका। तो इस तरह के वर्चस्व रखने वाले कहीं ना कहीं वो अपराधी जो है जो गोली उन पर चलाया कहीं ना कहीं उनको जानता होगा, इसलिए उन्हें पहले प्रणाम किया और उसके बाद तबातोड़ उन पर गोलियां दागी है। पुलिस लगातार सीसीटीवी कैमरे को खंगाल रही है, पूरे पटना के सीसीटीवी, और आसानी से जो लोहिया स्कूल है वहां से अपराधी निकलकर फरार हो जाता है। जो सीसीटीवी कैमरे अभी हमारे पास आए हैं, अभी तक का जो अपडेट है वो हम अपने दर्शकों को बता रहे हैं कि उनके सेहत में कुछ खास सुधार नहीं है, क्रिटिकली Condition बताया जा रहा है Doctor के तरफ से, लेकिन सातों गोलियां जो है वो निकाल ली गई है और सातों गोलियां जो है उनके गलजबड़े में, जबड़े में और गर्दन के नीचे और स्पाइनल पोर्शन में, ये तीन जगहों पर गोलियां अपराधी ने मारा है। और उसके बाद जो है जो है सुरक्षित जो Doctor की पूरी जो टीम है वो निकाल ली गई है। तो ये अपडेट है अब तक का Nilesh Mukhiya से जुड़ा हुआ। लेकिन जो हम बात करें प्रशासन की तरफ से तो अभी कोई भी अपराधी और जो गोली मारने वाला अपराधी है वो पुलिस के चंगुल से फरार है। तो कहीं ना कहीं अपराधी जो है वो लगातार पुलिस को चुनौती दे रहा है और चुनौती के तौर पर अभी तक पुलिस ने इसे साबित नहीं करके दिखाया है। पुलिस के अभी भी हाथ खाली हैं, क्योंकि सिर्फ कह सकते हैं कि वो एक बीजेपी के नेता हैं और जिस तरह के आरोप उनके परिवार के लगा रहे हैं वो कहीं ना कहीं वो जो उनके पास के लोग ही हैं, अपराधी किस्म के वो भी हैं, जिनका नाम हम डिस्क्लोज नहीं कर सकते क्योंकि पुलिस अभी जांच में चल रही है, तो इसे में डिस्क्लोज नहीं किया जा सकता है। तो ये एक बड़ी अपडेट है जो दर्शकों को हम बता रहे हैं कि Nilesh Mukhiya से जुड़ी हुई जो खबर है वो दर्शकों को बता रहे हैं कि उनके सेहत में कुछ खास सुधार अभी नहीं है, क्रिटिकली Condition बताया गया और Doctor ने पूरी गोलियां जो है सात गोलियां वो निकाल ली गई है। तो ये अपडेट है अब तक का। स्वीटी, आगे जो अपडेट आएंगे वो भी हम अपने दर्शकों से ज़रूर साझा करेंगे। जी।
तो आपने सुना हमारे सहयोगी ने संजय ने क्या कुछ कहा, उन्होंने सीधे तौर पर Doctor से बातचीत की तो Doctor का कहना है कि अभी Nilesh Mukhiya का जो सेहत है वो काफ़ी क्रिटिकल है। तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें the HD news. धन्यवाद।